Hello friend, welcome to my channel. Aasteen का design बनाने के लिए हम आस्तीन की लंबाई नाप लेंगे। तो फ्रेंड, हमारी आस्तीन की लंबाई ग्यारह इंच है। आस्तीन की लंबाई नापने के बाद आस्तीन के कपड़े को हम बीच में से दो भागों में कट कर लेंगे। अब हम आस्तीन के कपड़े को फोल्ड करके साइड में रख लेंगे और आस्तीन में डिजाइन बनाने के लिए एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की चौड़ाई फ्रेंड साढ़े तीन इंच है और कपड़े की लंबाई कितनी है ये नाप लेते हैं। कपड़े की लंबाई उन्नीस इंच है। अब हमें चौकोर शेप में ढेर सारा कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई और चौड़ाई दोनों तीन इंच है। लंबे वाले कपड़े पे फ्रेंड हमें चौकोर शेप वाले कपड़े की डिजाइन बनानी है। तो कपड़े को हम ऐसे फोल्ड करेंगे। अब लंबे वाले कपड़े पे हम थोड़ा सा ऊपर में लगाएंगे यहाँ पर, और यहाँ से कपड़े को ऐसे फोल्ड करते हुए हम डिजाइन के ऊपर लगाकर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो इसके ऊपर आपको ऐसे सिलाई चलानी है। बिल्कुल सेम स्टेप को फॉलो करते हुए फ्रेंड हम दूसरा कपड़ा लेंगे और इसे फोल्ड करते हुए हम पहले वाले डिजाइन के ऊपर लगाएंगे। ऐसे यहाँ पे लगाना है, पहले वाले डिजाइन के बराबर में होना चाहिए। अब ऊपर के साइड से फोल्ड करते हुए इसे यहाँ पे ऐसे लगाकर एक बराबर में सीधी सिलाई चला देंगे। बिल्कुल इसी स्टेप को फॉलो करते हुए फ्रेंड आपको सारे डिजाइन को लंबे वाले कपड़े पे लगा लेना है। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। हमने फ्रेंड छः डिजाइन लगाई है। अब इसे हमें आस्तीन के कपड़े में ज्वाइंट करना है। तो आस्तीन के कपड़े में ज्वाइंट करने के लिए आस्तीन के कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करके डिजाइन के किनारे के साइड में हम लगाएंगे। अब यहाँ पे हम एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। बिल्कुल सेम स्टेप को फॉलो करते हुए फ्रेंड हम दूसरे साइड में भी आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट कर लेंगे। तो फ्रेंड हमने दूसरे साइड में भी आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट कर लिया है। अब ऊपर के साइड में एक्स्ट्रा जो हमारा कपड़ा है उसकी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड हमने ऊपर की साइड का डिजाइन तैयार कर लिया है। अब हमें नीचे के साइड का डिजाइन तैयार करने के लिए एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेना है। कपड़े की चौड़ाई फ्रेंड सात इंच है और कपड़े की लंबाई आपको जितना घना चुनट चाहिए उतना ले सकते हैं। नीचे के साइड से ऐसे फोल्ड करते हुए इसके ऊपर हम एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद फ्रेंड अब हमें दूसरे साइड से कपड़े में चूनट बनाना है। तो यहाँ पे हम चूनट बना लेते हैं। चूनट हमें थोड़ा बड़ा बड़ा बनाना है, ज़्यादा छोटा छोटा हमें चूनट नहीं बनाना है। तो ऐसे फ्रेंड हम कपड़े में चूनट बना लेंगे।
चूनट बनाने के बाद फ्रेंड आपको इसे इस्त्री कर लेना है। ये देखिए मैंने चूनट को इस्त्री कर लिया है। अब जो हमारा बाजू का डिजाइन है उसमें हमें चूनट को ज्वाइंट करना है, तो नीचे के साइड से ऐसे हम कपड़े को फोल्ड करेंगे और चूनट पे लगाते हुए इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर ऑल का ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। इस डिज़ाइन को बनाने के बाद फ्रेंड अब हमें क्या करना है, एक लंबा सा चौड़ा सा हमें कपड़ा लेना है। कपड़े की चौड़ाई फ्रेंड डेढ़ इंच होनी चाहिए और कपड़े की लंबाई आप अपने अनुसार ले सकते हैं। कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करना है दोनों साइड से और एक बराबर में सीधी सिलाई चला देनी है। तो फ्रेंड इस तरीके से आप बहुत ही इजी स्टेप में चौड़ी पट्टी वाली डोरी बना लेंगे। चौड़ी पट्टी वाली डोरी फ्रेंड हमें दो कलर में बनानी है। एक हमारा ये कलर है और एक कलर हमने पहले से बना के रखा हुआ है। तो ये देखिए हमारा दो कलर का चौड़ी पट्टी वाली डोरी। इसे ऐसे तिरछी में आपको डिजाइन पे लगाना है, जहाँ पे हमने चुनट की सिलाई की है वहाँ पे लगाना है और इसे ऐसे फोल्ड करना है और इसके ऊपर ऐसे सिलाई चलाएंगे। सेम स्टेप को फॉलो करते हुए फ्रेंड हमें ऐसे ही इसे फोल्ड करते रहना है, जिससे हमारा डिजाइन इजीली तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि आपको चौड़ी पट्टी वाली डोरी को तिरछी में फोल्ड करना है, तो ऐसे ही फ्रेंड फोल्ड करें और आपका डिज़ाइन इजीली तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा डिज़ाइन वाले कपड़े को भी तो यहाँ से हम कट कर लेते हैं। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड इस डिज़ाइन को थोड़ा सा और खूबसूरत बनाने के लिए हम दो कलर का चौकोर शेप में कपड़ा लेंगे। दोनों कपड़े को हमें ऐसे ज्वाइंट करना है। अब हम यहाँ से इसे धागे से कट करेंगे और दोनों साइड से कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करना है। अब किनारे के साइड में इसके हम सिलाई चला लेंगे। दोनों साइड में हमें सिलाई चलानी है। अब हमें इसे सीधा कर लेना है, तो हम ऐसे इसे अच्छे से सीधा कर लेंगे। इसके बीचों बीच में फ्रेंड हमें चूनट बनाना है ऐसे, और बीच में बटन लगाते हुए आस्तीन के कपड़े में यहाँ पे हमें लगाना है। तो फ्रेंड हमारा डिजाइन बन के कंप्लीट हो चला है। Thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।